बदलते समय के साथ हमारी ज़रूरतें भी बदल रही हैं। आज के समय में शायद ही कोई व्यक्ति हो जिसके पास फ़ोन ना हो। बात करने के लिए इस्तेमाल होने वाला फ़ोन अब बहुत से कामों के लिए यूज़ किया जाता है। आज हम आपको फ़ोन में डलने वाले Sim Card के बारे में ही कुछ बताने वाले हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि Sim Card एक तरफ से तिरछा क्यों कटा होता है? आइए जानते हैं इस बारे में। छोटे से Sim Card पर कुछ साल पहले तक किसी प्रकार का कट नहीं लगा होता था, लेकिन अब हर Sim Card के एक कोने पर तिरछा कट लगा होता है। इसके पीछे की वजह है सिम को लगाने में होने वाली दिक्कत। दरअसल Sim Card को लगाते वक्त पहले काफ़ी परेशानी होती थी। बहुत बार Sim Card फ़ोन में फंस भी जाता था। इसी को देखते हुए Sim Card के डिज़ाइन को बदला गया। तिरछे कट की मदद से Sim Card को आसानी से लगाया जा सकता है। Sim Card के चारों तरफ से बराबर होने की वजह से फ़ोन में लगाने में बहुत दिक्कत होती थी। इस वजह से लोग दोबारा दोबारा फ़ोन में सिम लगाने का प्रयास करते थे, जिससे फ़ोन ख़राब भी हो जाता था। Sim Card पर तिरछा कट लगाने से फ़ोन ख़राब होने का डर नहीं रहता और साथ ही किसी प्रकार की परेशानी भी नहीं आती है। आपने यह तो जान लिया कि सिम पर कट क्यों लगा होता है, लेकिन क्या आपको यह भी पता है कि सिम के ऊपर सोना लगा होता है? बहुत कम लोग जानते हैं कि हमारे फ़ोन के सिम पर गोल्ड लगा होता है। इसके पीछे की वजह है उसे स्क्रीन से बचाना। ना सिर्फ गोल्ड बल्कि चांदी का भी ऑक्सीकरण करके उसे सिम पर लगाया जाता है। कुछ साल पहले ऐसे कई वीडियो भी वायरल हुए थे जिनमें सिम में से सोना निकालने के बारे में बताया गया था। आपको Sim Card से जुड़ी बातों के बारे में जानकर कैसा लगा ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग जानकारियों के लिए हमारे चैनल डी हब को सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज को भी लाइक करें। धन्यवाद।